नमस्कार आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से टीचर शॉलुशन के यूट्यूब चैनल पे डॉक्टर अंबेड कर यूनिवस्टी से अगर आप बेड कर रहे हैं बेड फरस्ट यर में या फिर आप बेड सेकंड यर में हैं तो आज की बहुत अपडेट आपके लिए important रहने वाली है जैसे कि आप देख सकते हैं कि बेड चात्रों के सामने आई मुसीवर टल सकते हैं आपके एक्जाम तो आपके जो एक्जाम है वो टल भी सकते हैं जो की बहुत जादा chances अब बनी हुई है और जो ये new update आई है आपकी आज की news paper में इ आपकी डॉक्टर अंबेर का उनिवस्टी आगरा की बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए तो चलिए जल्दी से जो की update आपकी news paper को निकल के आई है उसकी बात कर लेते हैं उस पेपर के अगर मैं बात करो तो आपको यहां पर देख सकते हैं कि परवेश पत्र बने नहीं प आपका admit card आ जाता है यानि किह फटो दिन में यानि किह 27 को अगर आपका admit card आ जाता है तो आपकी एक्जाम हो जाएंगे लेकिन अगर नहीं आप आते हैं अपके एक्जाम फिर 100% आपके आगे जाएंगे यानि के पोस्पॉर्ण होंगे ठीक ना लेकिन अब ऐसा नहीं करना है कि अब मैं इन दो दिन में ना पढ़ूं ऐसा मतलब इस्टेडी पर ब्रेक नहीं करना है अपनी के मरुजाला की कटिंग है इसमें देखते हैं फटाफट से क्या का आगया है इसमें का आगया है इस कारण दो बार पहले भी टल चुकी है बेट की परिक्षाएं यानि के इसी के कारण यहीं जो आपका रीजन है कि परवेश पत्र नहीं बनाए हैं और वही फीस का रीजन तो दो बार आपके टल चुकी है परिक्षाएं 48,000 शात्र हैं पंजिकरत 48,000 शात्र ने रेजिटेशन आपका कराया था बात करते हैं पूरी अपडेट की डॉक्टर बीयार अमेड कर विश्विध्याल्य परशाशन अभी तक बीएड शात्रों के परवेश पत्र तयार नह चुनोती बना हुआ है इससे पहले परवेश पत्र नय बन पाने के कारण दो बार च्छैं और 15 सितंबर परिक्षा टल चुकी है इसके बावजूद परवेश पत्र तयार करने के लापरवाई में लापरवाई बरती जा रही है परिक्षा नियंतर डॉक्टर रों परकाश ने बताया है कि जिन छात्रों का परिक्षा शुल्क जमा हो गया है उनके परवेश पत्यार होने का कारिया शुरू कर दिया गया है 22 तक परिक्षा के लिए परवेश पत्र डाउनलोड कर दिये जाएंगे यानि कि देखो क्या कहे रहे हैं आपके परिक्षा ने अंतर कह रहे हैं 22 सितंबर एकदम लास्ट दिन मलब एकजाम से एक दिन पहले यह व्यवस्ता ह है आपके डॉक्टर रंबिड कर युनिवस्टी की 22 तारिक को आपके परवेश पत्र दे दिये जाएंगे और जिनकी फीज जमा है मलब जिन बच्चों की फीज जमा है और रेडी उनको ही आप लास्ट दिन उनके एडमिट कार्ड दो गए वह डाउनलोड करेंगे हैं ना चात्रों चात्र ही दे पाएंगे परिक्षा तो यहाँ पर देनी जागर ने करा रहा कि जिसकी फीज जमा है जिसकी फीज जमा है वही अपनी एक्जाम दे पाएगा और जिसकी नहीं है उसका तो छूटी जाएगा उसका सालवाल ये सारे बरबाद हो जाएंगे डोक्टर डॉक्टर भीमराम बेड़कर विश्विधाल्य में बीड परिक्षा में भी फीज का फेर फंस गया है, कॉलेज विश्विधाल्य के निर्देशों को गंबीरता से ले ही नहीं रहे हैं, तमाम चेतावनियों के बाद भी कॉलेजों ने अंतिमतिती तक फीज जमा नहीं कराई अब विश्विधाल्य ने सकत रुक अपना लिया है, जिन छात्रों की फीज जमा नहीं होगी, उन्हें परिक्षा में शामिल नहीं होने दिया जाएगा, ठीक है, बीएड दो वर्षे पाट्टे करम पर्थम और दित्य वर्ष की परिक्षा में 48,000 छात्र से अधिक छात्र शामिल होने हैं, बीएड की परिक्षा सितंबर के दूसरे सप्ता में शुरू होनी थी, लेकिन कोलिज ने नोडल सेंटर बनाने से इनकार कर दिया है, जिस वजए से परिक्षा इस्तगित करनी पड़ी, अब तेई सितंबर से परिक्षा कराने का फैसला लिया है, परिक्ष पंदरा हजार चात्रों की फीज जमा नहीं हुई थी, इस पर विश्विद्याले ने 18 और बाद में 19 सितंबर तक फीज जमा करने के निर्देश दिये है, रविवार देर शाम तक कोलिज ने 41,000 चात्रों के MIS जनरेट कर लिये थे, शोमवार तक भी कोलिज ने फीज जमा नहीं कराई थी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फीज को लेकर बहुत जादा आपका ये पंगा आपका हो रहा है, ठीक है, अब आपको करना क्या है, आपको यही पता है, देखो क्योंकि अगर आइडिमिट कार नहीं आए तो प्रोब्लम तो हो सकती है, आप लोगों क गया करना है, जब आपने अपना ओनलाइन फरोबहा होगा ठीक है, अपनना अग्जामिनेशन ओनलाइन फीजे भी जमा कर देख, ठीक है, तो यह कनफर्म कर ले ना, तो दिक्कत तो नहीं पसक्राइब सब्सक्राइब जिससे को अपके पास वीडियो नॉटिफिकेशन आते रहें कोई भी important वीडियो आपकी डॉक्टर अंबेड का उनिवस्टी आगरा की बेड़ फस्टेर सेंगेर के बिल्कुल भी मिस नहीं होने चाहिए क्योंकि आपका जो अभी time ऐसा चल रहा है एक तो examination time है उपर से ये सारी दिक्कते है ना उपर से सारी दिक्कते जो सामने face कर नहीं पड़ रही है ना तो इसलिए चैनल को subscribe कर लिजए अगर कोई भी update हो जिससे कि आपको एकदम से मिल जाए और बिल्कुल सट्टिक जान करे के लिए आप हमारे चैनल पर subscribe कर सकते हैं इसलिए अपने ध्यान लेकर पढ़ते रहेगा खुश रहिए गा और अपने घर वालों को भी ध्यान लेकर और अपनी study को break नहीं करना है MCQ है या तो उसमें आंसर आप गलती देंगे या फिर बिल्कुल सही देंगे ऐसा तो नहीं है कि आपका descriptive है subjective है कि यहाँ कुछ भी लिख दूँगा मैं उता number मिल जाएंगे नहीं MCQ में या तो आपका सही होगा या फिर आपका एकदम proper वो गलती होगा है न या तो आपका पूरा number या फिर आपका zero number है न तो study अपनी करते रहेगा दो दिन हैं बस 21 और 22 का तो अपनी study करते रहेगा admit क्तुछार सुछार जो प्या प्राव मैं शाया थिंटांगे जाए फिरा रहे नहीं